नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल AB TECH में। आज है 5 दिसंबर 2021 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें। सबसे पहली जो अपडेट है यूपीपीएससी RO ARO प्रारंभिक परीक्षा को लेकर के है। इसकी प्रारंभिक परीक्षा आज 22 जिलों में संपन्न होने जा रही है। तीन सौ सैंतीस पदों के लिए साढ़े पाँच लाख से अभ्यर्थियों ने यहाँ पर दावेदारी की है। ठीक है, और देखिए नीचे दिया गया कि प्रदेश भर में बनाए गए 1214 केंद्र दो पालियों में होगी ये परीक्षा। तो लोक सेवा आयोग द्वारा RO ARO 2021 की प्रारंभिक परीक्षा आज 5 दिसंबर को होने जा रही है। सभी छात्रों को बेस्ट ऑफ लक। दूसरी अपडेट यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये है शिक्षक भर्तियों के अभ्यर्थियों के ऊपर बरसी लाठियाँ। सीएम आवास जा रहे थे, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थी थे, उन पर पुलिस ने लाठियां चलाई, कई सारे अभ्यर्थी यहाँ पर घायल भी हो गए। देखिए लिखा है कि बेसिक के उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में बाईस हज़ार रिक्त सीटों को जोड़कर भर्ती प्रक्रिया पूरी करने की मांग को लेकर के पाँच माह से यहाँ निशातगंज स्थित एससीईआरटी पर आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों को शनिवार शाम दस नब्बे चौराहे से मुख्यमंत्री आवास तक कैंडल मार्च निकालना भारी पड़ गया। पुलिस ने इन्हें रास्ते में रोकने की कोशिश की और जब वे नहीं माने तो लोहिया पथ पर लाठियों से पीटकर खदेड़ा गया। इससे छः से अधिक अभ्यर्थियों को चोटें आई हैं। अभ्यर्थियों का आरोप है कि वे अपनी मांगों को लेकर कई बार डालीबाग स्थित मंत्री आवास पर बेसिक शिक्षा मंत्री से मिलने गए और उनसे मुलाकात न होने पर वहां भी प्रदर्शन व नारेबाजी की। इससे पहले शनिवार दोपहर अभ्यर्थियों ने हजरतगंज स्थित भाजपा कार्यालय पर प्रदर्शन किया था। तो कुल मिलाकर के काफ़ी सारे अभ्यर्थी घायल हुए हैं, चोटें काफ़ी लोगों को आई हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए लिखा है कि छः अभ्यर्थी हुए घायल। तो कुल मिलाकर के अभ्यर्थी अपना प्रदर्शन भी नहीं कर पा रहे हैं इस गवर्नमेंट में। इस तरह का मामला पहली बार नहीं आया हुआ, कई बार ऐसे मामले देखने को मिलते हैं कि जो भी अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन कर रहे होते हैं, पुलिस उन पर लाठियां चलाती है। ये बहुत ही अमानवीय व्यवहार है छात्रों के साथ। आने वाले टाइम पर ये सभी शिक्षक बनेंगे और शिक्षकों के साथ ऐसा व्यवहार उचित नहीं है। चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। UGC NET exam को लेकर के अपडेट है। पाँच दिसंबर को आयोजित होने वाली UGC NET परीक्षा को स्थगित किया गया है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने बड़ा फैसला लिया। इसके तहत पाँच दिसंबर को आयोजित होने वाली UGC NET परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है। एनटीए ने यह निर्णय उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में आने वाले चक्रवात तूफान जवाद के चलते लिया है। एजेंसी ने इन दोनों राज्यों में परीक्षा को संशोधित करने का फैसला लिया है। वहीं इस संबंध में एनटीए ने ऑफिशियल पोर्टल पर एक आधिकारिक सूचना भी अपलोड की है। तो जो भी अभ्यर्थी UGC NET के हैं जिनका एग्जाम आज था वो लेटेस्ट नोटिस जरूर चेक कर लें। वैसे यहाँ पर जो अपडेट किया गया है कि ये जो सूचना है उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के अभ्यर्थियों के लिए है। चक्रवाती तूफान जवाद के चलते वहाँ पर जो परीक्षा को पोस्टपोन किया गया, मतलब स्थगित किया गया और ये परीक्षा किसी अगले दिन करवाई जाएगी। सूचना के मुताबिक चक्रवात के कारण उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में 5 दिसंबर को होने वाली UGC NET परीक्षा 2021 को पुनर्निर्धारित किया है। दोनों राज्यों के 4 दिसंबर 2021 को रेड अलर्ट जारी किया गया था, ठीक है। और इसके लिए बाद में फिर संशोधित तिथि पत्र लिखा है कि आयोग की वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वेबसाइट पर अपना चेक करते रहें। UPTET पेपर लीक को नए नए खुलासे डेली हो रहे हैं। कल ही आपने समाचार पत्रों के माध्यम से देखा कि जिस एड्रेस पर परीक्षा एजेंसी होनी चाहिए थी वहाँ पर सिर्फ बोर्ड मिला और उस पूरे गोदाम में बियर बार चल रहा था, वहाँ पर बियर की शॉप चल रही थी। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए UPTET पेपर लीक में धांधली हुई है, एक बड़ा घोटाला यहाँ पर कह सकते हैं। और इसमें देखिए अखिलेश यादव जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, उन्होंने कहा है कि पर्चा लीक बड़ा घोटाला अखिलेश। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने शनिवार को कहा कि भाजपा राज्य में पेपर लीक होने की वजह से बेरोजगार इस बार सपा की सरकार बनाने जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि टीटी परीक्षा का पेपर बियर के एक गोदाम के पते पर छपना गोपनीय छपाई का सबसे बड़ा घोटाला है। भाजपा सरकार में तो यूँ ही हर बार पेपर लीक होगा, इसलिए 2022 में बेरोजगार सपा की सरकार बना रहे हैं, क्योंकि उन्हें पूरा भरोसा है कि सपा के आने से ही सब कुछ फिर ठीक ठीक होगा। उन्होंने कहा कि भाजपा के राज्य में भावी शिक्षकों पर लाठीचार्ज किया जा रहा है, ठीक है, जो, जो कल लाठीचार्ज हुआ था उस पर भी उन्होंने टिप्पणी की। वहीं पर कांग्रेस की जो प्रियंका गांधी है, उन्होंने कहा कि पूरी दाल ही काली है। महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने प्रदेश सरकार को युवा विरोधी बताते हुए शनिवार को हमला बोला। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि यूपीटीटी घोटाले में दाल में कुछ काला नहीं है, बल्कि पूरी दाल ही काली है। उन्होंने ट्वीट में कहा कि पेपर छापने का ठेका देने से लेकर के परीक्षा का प्रबंधन हर कदम पर भ्रष्टाचार यहाँ पर किया गया है। तो खैर ये विपक्षी पार्टियां हैं, अपने अपने फ़ायदे के लिए सब बोलती हैं, लेकिन ये तो बात सही है कि पेपर में वाकई में वो एक बड़ा घोटाला हुआ है।
चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर देखिए एक फिर से अनुमान लगाया जा रहा है कि अगले वर्ष की शुरुआत में कोरोना की तीसरी लहर, अगर यह माने कि ओमिक्रॉन फैलना शुरू कर चुका है तो कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर अगले वर्ष की शुरुआत में चरम पर होने की आशंका है। कोरोना के डेल्टा वेरिएंट की अपेक्षा ओमिक्रॉन वेरिएंट कम काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है। साउथ अफ्रीका में इस वायरस के फैलने के अब तक के आंकड़ों का अध्ययन करने के बाद पद्मश्री से सम्मानित आईआईटी के प्रोफेसर मणिंद्र अग्रवाल ने अनुमान लगाया है कि जनवरी और फरवरी के महीने में जो है कोरोना की तीसरी लहर बिल्कुल चरम पर होगी। अब तक भारत में कई केसेस मिल चुके हैं। यहाँ पर देखिए यूपी को लेकर के एक अपडेट और दी गई है। लिखा है प्रिंटिंग प्रेस मालिक और रिटायर्ड अधिकारी की दिखी दोस्ती। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2021 का प्रश्न पत्र आउट होने के मामले में एसटीएफ नोएडा यूनिट की तरफ से दर्ज कराए गए मुकदमे की जांच आगे बढ़ी है। सूरजपुर कोतवाली में दर्ज धोखाधड़ी के मुकदमे में पुलिस ने बतौर साक्ष्य सीसीटीवी शामिल किया है। फुटेज फुटेज में प्रश्न पत्र लीक करने के आरोपित सेवानिवृत्त अधिकारी संजय उपाध्याय और प्रिंटिंग प्रेस मालिक राय अनूप प्रसाद नोएडा के होटल में मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। और 23 अक्टूबर को दोनों की मुलाकात नोएडा के होटल में हुई और 26 अक्टूबर को राय अनूप प्रश्न अनूप को प्रश्न पत्र छापने का टेंडर मिला। वहीं इस मामले में आशंका जाहिर की जा रही है कि आरोपित सेवानिवृत्त अधिकारी और प्रेस मालिक की मुलाकात पेपर बेचकर मिलने वाली रकम में हिस्सेदारी को लेकर के बताई जा रही है। तो कुल मिलाकर के एक बड़ा और ज़्यादा यहाँ पर तथ्य सामने आया है, जो सीसीटीवी मिला हुआ है, फुटेज मिला हुआ है, वहाँ पर इन दोनों की मुलाकात हुई, संजय उपाध्याय और जो प्रेस मालिक था, और यहाँ पर जो पेपर लीक करके मोटी रकम मिलनी थी उस पर हिस्सेदारी की बात बताई जा रही है। C S I R U G C NET जून 2021 के ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो चुके हैं। जो अभ्यर्थी C S I R NET का इंतजार कर रहे थे उनके लिए अपडेट है कि 3 दिसंबर 2021 से लेकर के 2 जनवरी 2022 तक आप लोग C S I R NET के लिए आवेदन कर सकते हैं। फीस की डिटेल यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी हम बात करेंगे इम्पोर्टेंट डेट के बारे में, तो 3 दिसंबर से ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ है, ठीक है, और आवेदन आप लोग कर सकते हैं। इसका जो एग्ज़ाम होना है 29 जनवरी, 5 फरवरी और 6 फरवरी 2022 को इसका एग्ज़ाम होना है। दो शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा आपका। तो जो भी इंटरेस्टेड छात्र हैं वो आवेदन कर सकते हैं। और इसका जो डिटेल्ड वीडियो होगा आज दोपहर में जारी किया जाएगा कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, सिलेबस क्या है, तो इस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो ये हो गई दोस्तों आज की सारी सूचनाएं। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।